देखिए, रात के 10 बज चुके हैं और खबर विशेष में आपका स्वागत है। बिहार के सियासत में जो भूचाल मचा हुआ है और nitish kumar को लेकर कयासों का दौर जारी है कि किसी भी वक्त nitish kumar महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए के साथ जा सकते हैं, यानी कि फिर से tejashwi yadav के साथ छोड़कर भाजपा के साथ nitish kumar जा सकते हैं। हालांकि इस बात में सच्चाई बहुत है कि nitish kumar एक बार फिर से पलटी मारने वाले हैं। nitish kumar हो सकता है कल एनडीए के साथ जाए और अपना इस्तीफा राज्यपाल को सौंप सकते हैं। और देखिए, बिहार की सियासत में सरगर्मियां बढ़ गई है कड़ाके के ठंड में भी, और लगातार जेडीयू के विधायक की बैठक हो या फिर बीजेपी की, या फिर इधर lalu prasad yadav आरजेडी के विधायकों के साथ बैठक कर रहे हैं। राजधानी पटना में लगातार बैठक चल रही है और इन सबों के बीच अब nitish kumar एक बार फिर से एनडीए के साथ जा रहे हैं। इस बात में बहुत सच्चाई है, क्योंकि अब आरजेडी के तरफ से भी देखा जा रहा है कि lalu prasad yadav भी बैठक कर रहे हैं, उधर जेडीयू बैठक कर रही है, इधर बीजेपी बैठक कर रही है, तो कहीं ना कहीं बिहार के सियासत में खिचड़ी तो जरूर पक रही है, तभी इतने बैठक पर बैठक हो रही है और सभी विधायक अलर्ट मोड में हैं। lalu prasad yadav आज सभी विधायकों को कह दिए हैं कि आप अपना फोन ऑन रखिएगा, फोन ऑफ नहीं होना चाहिए। यानी कि साफ संकेत है कि बिहार की सियासत में अंदर ही अंदर बड़ी खिचड़ी पक रही है। भले मीडिया के सामने बोलते हुए सभी दल बच रहे हैं, लेकिन साफ तौर पर देखा जा रहा है कि बिहार की सियासत में और महागठबंधन की सरकार में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा है। nitish kumar अंदर ही अंदर अब मन बना चुके हैं कि एनडीए के साथ जाएंगे और महागठबंधन भी, यानी कि lalu prasad yadav की बात करें, tejashwi prasad yadav की बात किया जाए, जो फिलहाल बिहार के उप मुख्यमंत्री हैं, अंदर ही अंदर बैठक चल रही है कि किसी भी तरीके से जोड़ तोड़ करके tejashwi prasad yadav बिहार के मुख्यमंत्री बन जाए। उधर nitish kumar महागठबंधन का साथ छोड़कर एनडीए के साथ मिलकर एक बार फिर से नौवीं बार nitish kumar शपथ ले सकते हैं। अगर कल nitish kumar राज्यपाल को अपना इस्तीफा सौंपते हैं और फिर से nitish kumar शपथ ग्रहण करते हैं मुख्यमंत्री को लेकर, तो फिर nitish kumar नौवीं बार बिहार के मुख्यमंत्री का शपथ लेंगे।
nitish kumar जो बराबर जाने जाते हैं, nitish kumar के राजनीति से अब सभी लोग भली भांति हैं कि nitish kumar किसी भी वक्त कुछ भी कर सकते हैं, nitish kumar कभी भी पलटी मार सकते हैं। और अब तो साफ दिखाई दे रहा है कि nitish kumar के मन में सब कुछ तय हो गया है, केवल अब मीडिया के सामने आना बाकी है। nitish kumar का आधिकारिक बयान आना बाकी है कि nitish kumar कब मीडिया के सामने आकर क्या कुछ कहते हैं और इस बार क्या दलील देंगे nitish kumar, किन वजहों से उन्होंने tejashwi yadav का साथ छोड़ा, क्या कुछ कहेंगे। क्योंकि nitish kumar अभी कुछ दिन पहले ही कहे थे कि मर जाएंगे, मर जाना कबूल है, लेकिन भाजपा के साथ अब कभी नहीं जाएंगे। और उधर भाजपा भी बड़ा दावा कर रही थी कि नीतीश जी के लिए भाजपा का दरवाजा हमेशा के लिए बंद हो चुका है। तो क्या फिर एक बार बीजेपी का दरवाजा nitish kumar के लिए खुल जाएगा? और nitish kumar जो दावा कर रहे थे कि मर जाना कबूल है लेकिन भाजपा के साथ नहीं जाएंगे, तो क्या nitish kumar भी अब भाजपा के साथ जाएंगे? क्या बयान सामने आएगा, यह देखने वाला बात होगा। किन कारण को बताएंगे nitish kumar, किन वजहों से उन्होंने tejashwi prasad yadav के साथ जो महागठबंधन की सरकार थी वो छोड़ेंगे और क्या कुछ कहेंगे nitish kumar, पूरा बिहार इंतजार कर रहा है। अब बिहार की सियासत पर न सिर्फ बिहार की बल्कि पूरे देश की नजर है कि आखिर nitish kumar क्या कुछ कर रहे हैं। कभी एनडीए में जाते हैं और एनडीए में रहते हैं तो फिर महागठबंधन के साथ nitish kumar आ जाते हैं, और nitish kumar जब महागठबंधन के साथ रहते हैं तो फिर एनडीए के साथ चल जाते हैं। nitish kumar प्रेशर पॉलिटिक्स के लिए भी जाने जाते हैं कि nitish kumar प्रेशर का पॉलिटिक्स करते हैं। और एक तरफ बात किया जाए इंडी अलायंस जो nitish kumar अपने अगुवाई में बनाए, लगातार पहली बैठक पटना में ही हुई थी और सभी दल जितने भाजपा विरोधी दल हैं सभी एकजुट हुए थे। nitish kumar को कहा जा रहा था कि nitish kumar प्रधानमंत्री बनने की सोच रहे हैं, प्रधानमंत्री के लिए इंडी अलायंस का गठन हुआ है। और nitish kumar सबसे पहले अब इंडी अलायंस से अलग होने की बात सामने आ गई, एनडीए के साथ जा रहे हैं। जो nitish kumar सभी दल को एक मंच पर लाकर भाजपा को हराने के लिए रणनीति तैयार कर रहे थे।
और जब चंद महीने रह गए हैं लोकसभा चुनाव का, तो खुद nitish kumar महागठबंधन का साथ छोड़ रहे हैं और एनडीए के साथ ही जा रहे हैं। वहीं भाजपा, जिसको हराने के लिए मुख्यमंत्री nitish kumar सभी भाजपा विरोधी दल को एक मंच पर लाए थे और कई बार nitish kumar खुले मंच से भी उन्होंने कहा, मीडिया के सामने कहा कि अब मर जाना कबूल है लेकिन भाजपा के साथ नहीं जाएंगे, गलती से चल गए थे, तमाम तरह का भाजपा पर आरोप लगा रहे थे। लेकिन अब फिर से nitish kumar महागठबंधन का साथ छोड़कर इंडिया अलायंस में जा रहे हैं। तो अब nitish kumar क्या कहेंगे बिहार की जनता के सामने? nitish kumar क्या कुछ कहेंगे, किन कारण के वजह से महागठबंधन छोड़ रहे हैं, क्या वजह है, इसके पीछे की क्या वजह है, पूरा बिहार जानना चाहता है nitish kumar जी कि आखिर nitish kumar किसी के साथ भी एक साल, डेढ़ साल, दो साल रहते हैं, उसके बाद फिर अपना पाला पलट देते हैं। महागठबंधन में रहते हैं तो फिर एनडीए के साथ चल जाएंगे, एनडीए के साथ रहेंगे तो महागठबंधन के साथ जाएंगे। आखिर इसके पीछे की वजह क्या है? और अगर कल ऐसा कुछ होता है कि nitish kumar अपना इस्तीफा राज्यपाल को सौंपते हैं और नौवीं बार बिहार के सियासत में nitish kumar मुख्यमंत्री पद का इस्तीफा लेंगे, मुख्यमंत्री पद का शपथ लेंगे और nitish kumar पर पूरी देश के साथ साथ पूरा बिहार का नज़र बना हुआ है कि आखिर nitish kumar का अगला कदम क्या होगा, कब nitish kumar मीडिया के सामने खुलकर बोलेंगे कि आखिर ये सब अफवाह चल रहा है या फिर nitish kumar कुछ ऐसा करने वाले हैं। हालांकि इतना खबर उठने के बाद एक बात तो तय है कि अफवाह नहीं है, nitish kumar के मन में कहीं ना कहीं ये सब बातें चल रही है और इसका जीता जागता उदाहरण कल 24 घंटे के अंदर में सब कुछ सामने हो जाएगा कि आखिर बिहार की सियासत में क्या खिचड़ी पक रही है, क्या कुछ सामने आने वाला है। लगातार एक एक अपडेट हम आपको दे रहे हैं। अगर आप यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। Bihar Ek Soch आप देख रहे हैं।